Students, chapter number thirteen why do we fall ill, इसका अभी हम रिवीजन कर रहे हैं और इसका पार्ट टू हम देखते हैं। तो इस चैप्टर में हम आज डिस्कस करने वाले हैं कुछ डिफरेंट टॉपिक, जैसे कि सिम्टम। सिम्टम क्या होता है और सिम्टम के अलावा peptic ulcer के बारे में जानेंगे। peptic ulcer है और इसके इससे डिफरेंट कुछ अदर टॉपिक भी हैं। सिम्टम है, peptic ulcer है और inflammation है। तो inflammation क्या होता है और vaccination क्या होता है, तो इस तरीके से आज हम ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, सिम्टम क्या है? तो देखिए, जब भी कोई डिजीज़ होती है, यानी कि अपनी बॉडी में आ, कुछ भी प्रॉब्लम चल रही होती है, तो वो अपने को इंडिकेट किससे होता है? वही सिम्टम होते हैं। सिम्टम एक तरीके के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। These are the characteristics which indicate characteristics which indicate that there is something wrong in our body, which indicate that there is something wrong in our body, कि अपनी बॉडी में कुछ ना कुछ रॉन्ग चल रहा है और अपनी बॉडी सही नहीं है, कुछ ना कुछ मिस फंक्शनिंग है। तो ये इंडिकेट करते हैं किसको, किसी डिजीज़ के होने का पता लगाते हैं। तो सिम्टम की इजी सी डेफिनेशन हो जाएगी कि symptom are the characteristics, the characteristics which indicate that there is something wrong in our body are known as symptoms. अब जैसे जो भी कोई सिम्टम होता है बच्चों, तो ये सिम्टम ये इंडिकेट नहीं करता कि डिजीज़ कौन सी है। सिम्टम खुद बोलकर नहीं बताते हैं कि ये पर्टिकुलर डिजीज़ है। हम खुद आइडिया लगाते हैं उन सिम्टम को कलेक्ट करके कि ये ये सिम्टम है तो इसको ये डिजीज़ हो सकती है। तो जैसे किसी का टेम्परेचर अगर हाई हो जाता है, तो टेम्परेचर हाई होने का मतलब क्या है? ये टेम्परेचर हाई होना क्या होगा? एक सिम्टम हो गया। और ये किस चीज़ का सिम्टम है? ये फीवर का सिम्टम होता है। और जैसे कि किसी को अदर प्रॉब्लम होती है, लाइक कफिंग होती है, उसको कफ हो रहा है और ये कंटिन्यूसली कई दिनों तक रहता है, दो तीन हफ्ते तक रहता है, साथ में उसको हेडेक होता है और लंग्स में प्रॉब्लम होती है, तो ये टीबी के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो इस तरीके से ये सिम्टम होता है। और सिम्टम जो होते हैं एक तरीके को हिंदी में बोलेंगे हम इनको लक्षण भी बोलते हैं। सिम्टम को हम लक्षण कहते हैं। और इन सिम्टम के बेसिस पर ही जब भी हम डॉक्टर के पास जब भी कोई डिजीज़ हो जाती है, जो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हमसे सिम्टम ही पूछते हैं कि क्या क्या तुम्हें प्रॉब्लम होती है। तो उन सिम्टम के बेसिस पर ही वो आइडिया लगाते हैं कि पर्टिकुलर पेशेंट को पर्टिकुलर डिजीज़ है और फिर उसके अकॉर्डिंग वो टेस्ट करवा करके अपने को मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। तो सिम्टम के बारे में बहुत ही सिंपल सा है। देखिए, सिम्टम अपनी बॉडी में आ, ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं या फिर ऐसी प्रोसेसेस होती हैं जो अपने को ये इंडिकेट करती हैं कि अपने को कोई डिजीज़ है। कोई डिजीज़ है वो सिम्टम आपको नॉर्मल है, ये एक कैरेक्टर है, तो सिम्टम खुद बोल कर नहीं बताते कि हमें ये डिजीज़ है, बल्कि हमें खुद आइडिया लगाना होता है या डॉक्टर हमें बताता है कि पर्टिकुलर डिजीज़ है। तो सिम्टम की आपको डेफिनेशन याद रखनी है। दूसरा टॉपिक है अपना peptic ulcer. देखिए, जो peptic ulcer है इसके बारे में आ, peptic ulcer शुरुआत के दिनों में इसको एक क्रॉनिक डिजीज़ माना जाता था। क्रॉनिक डिजीज़ आप पढ़ चुके हैं कि ऐसी डिजीज़ जो लंबे टाइम तक चलती है, जो लॉन्ग टाइम तक जिसका ट्रीटमेंट चलता रहता है, जल्दी ठीक नहीं होते, तो वो क्रॉनिक डिजीज़ होती है। peptic ulcer, अल्सर का मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स? अल्सर का मतलब छाले होते हैं। तो ये अल्सर क्या था कि जो अपना स्टमक वाला पार्ट है, स्टमक है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, जो इंटरनल ऑर्गन होता है डाइजेस्टिव सिस्टम का, और ये जो डिओडेनम वाला पार्ट होता है स्टार्टिंग में स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट होता है, और जो फूड पाइप होती है, तो ये सारे पार्ट इससे इन्फेक्ट हो जाते हैं, यानी कि इस डिजीज़ के अंदर इन सब पार्ट में छाले हो जाते हैं, अल्सर हो जाते हैं। तो इसका रीज़न लोग क्या मानते थे पहले? इसका रीज़न माना जाता था कि जो हैबिट होती हैं वो सही ना रखने की वजह से और अनयूजुअल हैबिट या फिर ज़्यादा स्ट्रेस लेने की वजह से ये डिजीज़ हो जाती है। तो इसका ये रियल रीज़न नहीं था। बाद में दो साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने, बायोलॉजिस्ट भी कह सकते हैं, तो वो साइंटिस्ट थे वॉरेन और मार्शल। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये प्रूव किया कि ये डिजीज़ जो है वो डिजीज़ का रियल रीज़न क्या है, एक बैक्टीरिया है और उस बैक्टीरिया का नेम है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इस डिजीज़ का रियल रीज़न था और अब जब रियल रीज़न पता चल गया तो इसका रियल ट्रीटमेंट भी स्टार्ट हो गया। इसके अगेंस्ट फिर एंटीबायोटिक्स, बैक्टीरिया के अगेंस्ट क्या बनाए गए, एंटीबायोटिक्स बनाए गए जो इसके अगेंस्ट वर्क करते हैं। तो इस तरीके से ये जो डिजीज़ थी, अब एंटीबायोटिक्स ने इस बैक्टीरिया को डेवलप होने से रोका और डिजीज़ को क्योर किया, और फिर ये डिजीज़ क्रॉनिक डिजीज़ की बजाय एक एक्यूट डिजीज़ में चेंज हो गई, यानी कि इसका जो ट्रीटमेंट था वो अब जल्दी ही होने लगा क्योंकि इसका रियल रीज़न पता चल गया है, तो इसलिए इसका रियल ट्रीटमेंट स्टार्ट हो गया। और इसके लिए इन दोनों साइंटिस्ट को 2005 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था peptic ulcer का रियल रीज़न ढूंढने की वजह से।
तो स्टूडेंट इजी सा है peptic ulcer was considered a chronic disease in earlier time because uh, its real reason was not known by the peoples. Uh, poor, uh, unhealthy habits and stress was considered as the reason of it. But two scientists Warren and Marshall discovered that the real reason of peptic ulcer is Helicobacter pylori. So antibiotics were given to treat this disease and this disease become an acute disease. And in 2005 these both scientists are awarded by Nobel Prize. Okay students, peptic ulcer के बाद अपना आज का टॉपिक है inflammation. तो बच्चों inflammation क्या होता है? Inflammation में आ, अपनी बॉडी के अंदर की एक प्रोसेस होती है। तो जैसे अपने को कभी कभी क्या होता है कि कभी अपने को कोल्ड हुआ वन कभी कभी अचानक से अपने को ऐसा फील होता है कि हमें कोल्ड हो गया है बट थोड़ी देर में वो ठीक भी हो जाता है। या फिर जैसे अपने को फीवर होता है, रात में फीवर हो जाता है और सुबह जब हम उठते हैं तो हमारा फीवर ठीक भी हो जाता है। या फिर हो सकता है दिन भर फीवर हो और शाम तक वो ठीक भी हो जाए। तो ये जो है, ये inflammation के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। Inflammation देखिए, अपनी जो बॉडी होती है, अपनी बॉडी में कुछ पैथोजन एंटर हो जाते हैं और अपनी बॉडी के अंदर अपना खुद का क्या होता है, एक इम्यून सिस्टम होता है। इम्यून सिस्टम कह दें या फिर डिफेंस मैकेनिज्म कहते हैं। तो इम्यूनिटी जो होती है वो क्या करती है, इस पैथोजन को किल करने की कोशिश करती है, इसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है पैथोजन को। और इसको किलिंग करते टाइम जो अपनी पूरी बॉडी की फंक्शनिंग होती है वो इसी के ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस्ड रहता है पूरी बॉडी का कि इस पैथोजन को किल किया जाए। तो इस प्रोसेस के टाइम पर इम्यून सिस्टम जब इस पैथोजन को डिस्ट्रॉय कर रहा है उस टाइम पर अपनी बॉडी में कुछ ना कुछ चेंजेस भी अपने को ऑब्जर्व करने को मिलते हैं। जैसे टेम्परेचर हाई हो जाता है तो वो इसका एक सिम्टम भी हम मान सकते हैं कि inflammation का एक सिम्टम है। अपनी पूरी बॉडी थोड़ी रेड हो जाती है तो वो भी इसका एक सिम्टम हो सकता है। तो ये जो कैरेक्टरिस्टिक है वो inflammation को शो करते हैं। तो inflammation क्या है, अपनी जो सेल्स होती हैं, the cells of the body recruit the recruit the cells on self and it try to destroy the pathogen on self is known as inflammation. तो जैसे कभी अपने को निडल प्रिक हो जाती है फिंगर में तो आ, अपनी निडल जो अपनी फिंगर होती है वो रेड हो जाती है और उसमें स्वेलिंग आ जाती है और फिर उसके अंदर थोड़ा थोड़ा अपने को हीट फील होता है, हीट जैसा फील होता है, उसमें पेन होता है। और ये जो प्रोसेस होती हैं, पेन होना, रेडनेस होना, हीट होना और ये सब जो कैरेक्टरिस्टिक है ये inflammation के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और फिर वो खुद से भी ठीक हो जाती है। तो inflammation जो है वो अपनी पूरी बॉडी की इंटरनल प्रोसेस होती है जिसमें अपनी सेल्स ऑन सेल्फ जो भी प्रॉब्लम हुई है इसको सॉल्व करने की कोशिश करती हैं। ओके स्टूडेंट्स, inflammation के अलावा अपना टॉपिक है दूसरा vaccination. देखिए जो vaccination जो होता है, vaccination क्या है? vaccination का मीन्स होता है बॉडी में वैक्सीन डालना। अब जैसे कि कुछ आप लोगों ने सबने पी हुई होंगी, पोलियो ड्रॉप्स आपने पी हैं, तो ये ओरल वैक्सीन होता है, इसमें ओरली वैक्सीन दिया जाता है। और जैसे कि डीपीटी का टीका बोलते हैं जिसे हम, वैक्सीन दिया जाता है। तो ये क्या होते हैं, जिसको ये ड्रॉप्स दे दी गई होती हैं, पोलियो ड्रॉप जिसने पी ली हैं, तो उसको फ्यूचर में पोलियो वाली डिजीज़ नहीं होगी। और डीपीटी का वैक्सीन जिसको लग गया उसको फ्यूचर में डीपीटी जो डिजीज़ हैं ये नहीं होंगी। तो ऐसा क्यों होता है, क्या है ये पूरी प्रोसेस? देखिए इसके अंदर vaccination में होता क्या है, जो बॉडी होती है इनिशियली, मतलब ये स्टार्टिंग में ही, यानी कि फाइव ईयर की एज से पहले ही ऐसा कर दिया जाता है। तो ऐसे में क्या होता है, अपनी बॉडी के अंदर कोई वीक या फिर डेड पैथोजन अपनी बॉडी में इंजेक्ट कर दिया जाता है। मतलब जैसे जिस डिजीज़ से हम अपने आप को बचाना चाहते हैं उसी डिजीज़ का पैथोजन बॉडी में डाल दिया जाता है। अब लेकिन इससे अपनी बॉडी को हार्म नहीं होता क्योंकि या तो डेड होता है या फिर वीक होता है। अब इस पैथोजन के बॉडी में जाने से, इस पैथोजन के बॉडी में जाने के बाद क्या होगा, अपनी बॉडी में कौन सी प्रोसेस होगी, inflammation की प्रोसेस होगी। और अपना जो इम्यून सिस्टम होता है, इम्यून सिस्टम वो क्या करेगा, अपनी जो डब्ल्यूबीसी होती है, डिफेंस मैकेनिज्म होता है, वो पूरा अब इस पैथोजन को किल करने में लग जाता है। अब देखिए शुरुआत में जब ये पैथोजन एंटर करता है तो अपना इम्यून सिस्टम इसको पहचान नहीं पाता कि कैसे डिस्ट्रॉय करना है, तो थोड़ा इसको टाइमिंग इसमें थोड़ा लग सकता है। यानी कि शुरुआत में जब ये पैथोजन जाता है तो अपने इम्यून सिस्टम को उसको डिस्ट्रॉय करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। लेकिन जब फ्यूचर में कभी भी, अब जब फ्यूचर में कभी भी ये पैथोजन अगर स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग पैथोजन भी बॉडी में एंटर करेगा तो एंटर करते ही अपनी बॉडी का इम्यून सिस्टम उसको पहचान जाएगा कि पिछली बार इसको कैसे डिस्ट्रॉय किया था, तो एंटर करते ही इस पैथोजन को वो डिस्ट्रॉय कर देता है। यानी कि एक तरीके से बॉडी को आर्टिफिशियली सिखाने की कोशिश की जाती है कि फ्यूचर में, फ्यूचर के लिए अपनी बॉडी को उस पैथोजन से, उस पर्टिकुलर डिजीज़ से फाइट करने के लिए प्रिपेयर किया जाता है। तो vaccination की जो प्रोसेस होती है उसमें अपनी बॉडी के इम्यून सिस्टम को प्रिपेयर किया जाता है कि फ्यूचर में वो पर्टिकुलर डिजीज़ उस पर्सन को नहीं हो, अगर वो पैथोजन बॉडी में एंटर भी होती है तो उसको वहीं पर क्विकली डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है।